नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में हम जानेंगे Section - 18 जो कि Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita में Public Prosecutor के बारे में बताते हैं। Public Prosecutor के बारे में बताता है ये सेक्शन। और Public Prosecutor होते कौन है और इसकी अपॉइंटमेंट कैसे होती है और ये कौन-कौन appoint किए जा सकते हैं, कौन से वकील यहाँ पर appoint किया जा सकता है एज ए Public Prosecutor, और इसमें Additional Public Prosecutor की भी बात की गई है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो Public Prosecutor होते हैं वो होते कौन है। Public Prosecutor हम हिंदी में इसको बोल देते हैं सरकारी वकील। सरकारी वकील यहाँ पर क्या कार्य करता है, आपको नाम से ही पता लग रहा होगा कि सरकारी वकील जो सरकार के केस लड़ता है, जो गवर्नमेंट के फेवर में वहाँ पर अपना अपीयर, अपीयर होता है। वहाँ पर कहाँ पर, Court में। Court में सरकार के बिहाफ पर वो खुद वहाँ पर अपीयर होता है और सरकार के फेवर में ही वो अपने केसेस वहाँ पर हैंडल करता है। यह होता है Public Prosecutor. इसको बोलते हैं Public Prosecutor, जिसको सरकारी वकील बोल दिया जाता है। और अब इसकी अपॉइंटमेंट कौन करता है और कैसे की जाती है, इसका पूरा प्रोसीजर आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। जो Section - 18 है यहाँ पर Public Prosecutor के बारे में बताया गया है और जो इसका सब-सेक्शन 1 है, सब-सेक्शन 1 में यही बता रहा है जो Central Government है और जो State Government है वो consultation करेंगे किससे, High Court से। State Government या और यहाँ पर Central Government की बात की गई है, वो consultation करने के बाद किससे, High Court से। High Court से consultation करेंगे, किस लिए करेंगे, जो Public Prosecutor है उसको appoint करने के लिए, या फिर Additional Public Prosecutor यहाँ पर एक से ज्यादा appoint कर सकती है कौन, State Government और Central Government. लेकिन जहां पर जिस भी High Court में, जिस भी, जिस भी district में वो जो Public Prosecutor या फिर Additional Public Prosecutor appoint किए जा रहे हैं, उसी district की जो High Court है, High Court है उससे consultation करनी पड़ेगी, तब जाकर वहां पर Public Prosecutor को appoint किया जा सकता है। अब देखिए इसमें सब-सेक्शन 1 में ही बताया गया है कि इसके लास्ट में पढ़िए, इसमें बताया गया है कि जो भी appeal होगी या फिर कोई अदर पेंडिंग केसेस होंगे जो कि किसके बिहाफ में, अ, वहां पर केस हैंडल करेगा, जो Central Government है और जो State Government है उनके, उनके फेवर में वहां पर वो अपीयर होता है। जहां पर भी उसको appoint किया गया किसी district, district Court में, किसी High Court में, तो वहां पर वो अपीयर होकर किसके बिहाफ पर, Central Government और State Government के बिहाफ पर appoint होकर उनको क्या करेगा, उनके केस को हैंडल करेगा, जो Public Prosecutor है और जो Additional Public Prosecutor है। देखिए मैंने इसकी डेफिनेशन भी बताई थी आपको जब, जब मैंने आपको सेक्शन 2 पढ़ाया था। सेक्शन 2 के क्लोज we में Public Prosecutor की डेफिनेशन दी गई थी, जो कि Section - 18 में, अ, वहां पर उसका रेफरेंस दिया गया था Section - 18 का। तो ये मैं आपको Section - 18 ही पढ़ा रहा हूँ, इसकी पूरी तरह से सेक्शन डेफ जो इसकी Public Prosecutor की जो डेफिनेशन थी सेक्शन 2 में नहीं थी, वो वहां पर सिर्फ रेफरेंस दिया गया था Section - 18 का, ये वही सेक्शन है Section - 18। इसका जो सबसेक्शन 1 में ही एक प्रोवाइजो भी है। प्रोवाइजो यहाँ पर क्या कह रहा है, जो एनसीटी ऑफ Delhi है, जो कि National Capital Territory of Delhi है, तो वहां पर Delhi के अंडर ही अगर कोई Public Prosecutor या फिर Additional Public Prosecutor appoint करना है तो वो कैसे करेंगे, वो करेंगे consultation High Court से, High Court of the Delhi, जो Delhi की जो High Court है उससे consultation करेगी। कौन करेगी, Central Government. Central Government वहां पर क्या, वहां पर उनसे consultation करेगी High Court से, तब जाकर Public Prosecutor, Additional Public Prosecutor appoint किए जाएंगे। तो इन दोनों को Central Government से, जो Central Government है वो consultation करेगी High Court से Delhi में, ये सिर्फ Delhi के अंडर ही है। अब आप समझ गए होंगे जो उसका प्रोवाइजो क्या कह रहा है। ये हो गया हमारा सबसेक्शन 1। और जो इसका सबसेक्शन 2 है, सबसेक्शन 2 यहाँ पर यह बता रहा है कि जो Central Government है, Central Government एक से ज़्यादा Public Prosecutor appoint कर सकते हैं किसी district में या फिर किसी local area में। जो भी लोकल वहां पर Court, Court होएगी उस Court में और district Court में जो Central Government है वहां पर कोई, वहां पर एक से ज़्यादा Public Prosecutor appoint कर सकती है फॉर कंडक्टिंग एनी केस, जो कि Central Government के बिहाफ पर वो आएगा, जो कि Central Government के बिहाफ पर वहां पर केस हैंडल करेगा। तो इसलिए वहां पर Central Government appoint कर सकती है एक से ज्यादा Public Prosecutor, जो कि सबसेक्शन 2 में सिंपली यहाँ पर यही बताया गया है। सबसेक्शन 3 यहाँ पर यह बता रहा है कि जो Additional Public Prosecutor और जो Public Prosecutor है उसको appoint कर सकती है State Government किसी एक district में, district में एक से ज्यादा वहां पर appoint कर सकती है, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं वहां पर जो Public Prosecutor है, एक से ज्यादा वहां पर Additional Public Prosecutor भी हो सकते हैं। तो वहां पर State Government के पा, पास ये पावर होती है कि वो appoint कर सके वहां पर, ताकि वो उसके बिहाफ पर वहां पर अपीयर हो सके Court में, इसलिए यहाँ पर appoint करती है। लेकिन इसके अंदर एक प्रोवाइजो भी बताया गया है। प्रोवाइजो यहाँ पर यह कह रहा है कि जिस State Government है, State Government यहाँ पर Public Prosecutor को जो appoint किया उसने और जो Additional Public Prosecutor है उसको यहाँ पर एक, एक से ज़्यादा district में भी, किसी दूसरी district में भी वहाँ पर Public Prosecutor और Additional Public Prosecutor के लिए बना सकती है, उसको वहाँ पर उसको appoint कर सकती है एक से ज़्यादा district में। State Government वहाँ पर एक से ज़्यादा district में जो Public Prosecutor है और जो Additional Public Prosecutor है उसको appoint सक-, appoint कर सकते हैं वहां पर। तो अब आपको ये प्रोवाइजो भी समझ में आ गया होगा जो सबसेक्शन 3 में बताया गया है। और जो इसका सबसेक्शन 4 है Section - 18 में ही, इसमें district मजिस्ट्रेट की बात की गई है। district मजिस्ट्रेट यहाँ पर consultation करेगा किससे, सेशन जज से। जो district में एक सेशन जज होता है उससे वो consultation करके एक लिस्ट प्रिपेयर करता है। एक वहां पर एक पैनल बनाया जाता है नेम का, वहाँ पर नेम दर्ज की एक लिस्ट बनाई जाती है, उसको पैनल बोलेंगे हम। तो वहाँ पर उस पैनल को तैयार करके फिर वो कहाँ पर भेजेंगे, State Government के पास। district मजिस्ट्रेट कंसल्टेशन करेगा किससे, सेशन जज से। जो हर एक district में एक सेशन जज होता है, उस उससे कंसल्टेशन करने के बाद वहाँ पर एक लिस्ट बनाई जाएगी। जो एक्सपीरियंस्ड जो एडवोकेट्स हैं, जिनको सात साल से ऊपर की सात साल से ऊपर का जिनको एक्सपीरियंस है, उनको यहाँ पर बनाया जाएगा। और उनकी जो पैनल लिस्ट बनाई जाती है उन एडवोकेट्स की जो एक्सपीरियंसड है, उन, उनकी पैनल लिस्ट को बनाकर फिर उनको State Government के पास भेजा जाता है, भेजा जाता है उनको जो पैनल लिस्ट बनाई जाती है, जो district मजिस्ट्रेट होते हैं, किससे कंसल्ट करके, सेशन जज से कंसल्ट करके जो लिस्ट प्रिपेयर करते हैं वहाँ पर, उसको फिर वहाँ पर किसको भेजा जाता है, State Government के पास, ताकि वहाँ पर उनको appoint किया जाए Public Prosecutor को और Additional Public Prosecutor को। ये सबसेक्शन फाइव में बताया गया है। State Government वहाँ पर क्या कर सकती है, appoint कर सकती है जो भी पैनल लिस्ट आई है district मजिस्ट्रेट की तरफ से, जो district मजिस्ट्रेट और consultation with the session जज जो प्रिपेयर की गई थी सबसेक्शन फोर के अकॉर्डिंग, तो वहां पर उसको क्या करेगी फिर वहां पर जो Additional Public Prosecutor है और जो Public Prosecutor है वहां पर appoint किए जाएंगे फिर, जो कि सबसेक्शन फाइव में यही बताया गया है। और जो सबसेक्शन सिक्स है, यहाँ पर कैडर की बात करता है, जो जो एडवोकेट्स होते हैं उनका कैडर, जो रेगुलर कैडर में प्रोसिक्यूट करते हैं ऑफिसर, मतलब कि जो जो रेगुलेटिंग ऑफिसर होते हैं जो कैडर में ही रेगुलर है, उन्होंने उनको काफी ज्यादा एक्सपीरियंस हो गया है, उनको ही वहां पर appoint किया जाएगा। तो फिर State Government वहां पर appoint करेगी उन जो कैडर वाले एडवोकेट्स हैं, जिन्होंने कैडर रेगुलर में वो चल रहे हैं, जिनकी प्रैक्टिस चल रही है, जिनको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, उनको वहाँ पर State Government appoint कर देगी। क्या जो Public Prosecutor है और जो Additional Public Prosecutor होते हैं उनको वहाँ पर appoint कर दिया जाता है। लेकिन वहाँ पर उन्हीं को appoint किया जाता है जिनकी पैनल लिस्ट बनाई गई थी, जो district मजिस्ट्रेट और जो consultation with the session जज जो बनाई गई थी पैनल लिस्ट, जो सबसेक्शन फोर में मैंने अभी आपको बताया था, सबसेक्शन फोर के अकॉर्डिंग जो बनाई जाती है, तो वहाँ पर वो प्रिपेयर जो की जाती है उसी के अंडर वहाँ पर appoint किए जाते हैं, उन्हीं नेम को वहाँ पर लिया जाता है और किसी अदर नेम को वहाँ पर नहीं लिया जाएगा। लेकिन सबसेक्शन सिक्स में एक प्रोवाइजो भी बताया गया है। प्रोवाइजो क्या कहता है यहाँ पर, यहाँ पर State Government क्या कर सकती है, अपनी ओपिनियन दे सकती है कि जो जिस पर्सन का पैनल लिस्ट में नाम था वो वहाँ पर कैडर में नहीं था, मतलब कि वो एक्सपीरियंस वो लायक नहीं है उसके, किसके, जो Public Prosecutor और Additional Public Prosecutor बनने के लिए State Government वहां पर अपनी ओपिनियन दे सकती है, क्योंकि वहां पर जो district मजिस्ट्रेट ने कंसल्टेशन किससे किससे करके, सेशन जज से कंसल्टेशन करके जो लिस्ट प्रिपेयर की थी, और फिर State Government ने उसमें अपनी ओपिनियन दी कि जो भी इसमें नाम दिए गए थे इसमें से जो एक दो नाम आपने लिखे हैं कि ये यहाँ पर लायक नहीं है, मतलब कि यहाँ पर ये सुटेबल नहीं है as a appoint for the जो Public Prosecutor और जो Additional Public Prosecutor होते हैं उसके लिए। तो यहाँ पर क्या करेगी फिर State Government वहाँ पर ओपिनियन देकर उसको उस लिस्ट, उसके लिस्ट में से नाम हटा सकती है। अब सबसेक्शन 6 में ही एक्सप्लेनेशन भी दी गई है। जो एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दो एक्सप्लेनेशन दी गई है। ए एक्सप्लेनेशन यहाँ पर क्या बता रही है, regular cadre of prosecuting officer, जो रेगुलरली वहां पर प्रोसिक्यूट कर रहे हैं, जो प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर है वो रेगुलर है वहां पर, जो अपनी जो अपनी जिनके पास काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है और वो अपने रेगुलर चल रही है, जिनकी रेगुलरिटी में अपनी जो प्रैक्टिस है वो चल रही है, और जिसमें इंक्लूड भी किया जाता है जो Public Prosecutor है, जो Public Prosecutor की पोस्ट पर है उनको भी वहां पर इंक्लूड किया जाएगा, जिनको जिस भी नाम से बुलाया जाता हो जिस भी district में उसको। फिर जो Additional Public Prosecutor है जिस भी district में जिस उसको जो भी नाम बुलाया जाता है उसका, तो उसको भी वहां पर एक क्या माना जाएगा, प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर, उनको वहां पर मान लिया जाएगा। लेकिन इसका जो क्लोज बी है सबसेक्शन 6 में ही जो एक्सप्लेनेशन में कहा गया है, क्योंकि अपना परफॉर्म करते हैं function as an Public Prosecutor, उनको यहाँ पर कहा जाता है प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर। और अदर भी होते हैं जैसे स्पेशल जो स्पेशल Public Prosecutor होते हैं, Additional Public Prosecutor होते हैं, असिस्टेंट Public Prosecutor होते हैं, अंडर the Sanhita जो भी Sanhita में कहा गया है, इन सभी को एक प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर माना जाएगा। जो मैंने अभी आपको बताया, जो भी name special Public Prosecutor, Additional Public Prosecutor, assistant Public Prosecutor और जो Public Prosecutor है उनको क्या माना जाएगा, एक प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर। जो एक्सप्लेनेशन में सिंपली यहाँ पर यही बताया गया है कि उनको एक नाम दे दिया गया है एक, एक प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर का। ये था सबसेक्शन 6। और जो इसका आगे का जो सबसेक्शन 7 है, जो जिस पर्सन को मैंने जो मैंने अभी आपको एक से लेकर के जो आगे के जो मैंने फर्दर सबसेक्शन आपको बताए हैं, इन सभी में जो appoint किए जा रहे हैं Public Prosecutor, जो पैनल लिस्ट तैयार की जा रही है district मजिस्ट्रेट के थ्रू, ठीक है, और जो State Government वहाँ पर Central Government वहाँ पर जो Public Prosecutor को वहाँ पर appoint किया जा रहा है या फिर Additional Public Prosecutor को वहाँ पर appoint किया जा रहा है, उसका एक्सपीरियंस वहाँ पर कितना होगा। मैंने आपको पहले भी बता दिया स्टार्टिंग में कि 7 साल का एक्सपीरियंस होगा उस एडवोकेट का, 7 साल का कम से कम उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब जाकर वहां पर उसको Public Prosecutor और Additional Public Prosecutor वहां पर appoint किया जाएगा। अगर उसके पास 7 साल का कम का एक्सपीरियंस है तब उसको appoint नहीं किया जाएगा। ये यहाँ पर एक्सपीरियंस की बात कर रहे हैं एक Public Prosecutor की, कम से कम कितनी होना चाहिए, 7 साल तो होनी चाहिए। और जो सबसेक्शन 8 है, यहाँ पर स्पेशल Public Prosecutor की बात की गई है। स्पेशल Public Prosecutor अलग होता है जो State Government और Central Government अपने बिहाफ पर वहां पर appoint करती है किसी केस या फिर क्लासेस ऑफ केस से रिलेटेड, वहां पर उसको स्पेशल जो Public Prosecutor है उसको appoint किया जाता है। यहाँ पर मैंने बात की है स्पेशल Public Prosecutor, लेकिन उसको जो appoint किया जाता है उसका भी एक्सपीरियंस सबसेक्शन 8 में ये बताया गया है कि उसका एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए। उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए कम से कम 10 साल, उसके पास 10 साल की प्रैक्टिस होनी चाहिए, तब जाकर उसको appoint किया जाएगा as an special Public Prosecutor, जो कि Central Government और State Government ही appoint करती है, ताकि वहां पर एक पर्टिकुलर केस से रिलेटेड वहां पर या फिर क्लास ऑफ केसेस से रिलेटेड वहां पर केस को फाइट किया जाए।
जो कि Central Government और State Government की तरफ से वहाँ पर अपीयर होता है। तो वहाँ पर स्पेशल जो Public Prosecutor है उसको appoint किया जाएगा, लेकिन 10 साल से कम का उसके पास एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए। उसके पास 10 साल का, 10 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब भी उसको appoint किया जाएगा। लेकिन सबसेक्शन 8 में एक प्रोवाइजो भी बताया गया कि वहाँ पर जो विक्टिम होता है, जो जिस पर्सन को इंजरी हुई है, ठीक है, जिस पर्सन के खिलाफ कोई एक्ट हुआ है, जो विक्टिम मैं बता रहा हूँ आपको, वो वहाँ पर अपनी चॉइस का एक Public Prosecutor वहाँ पर appoint करा सकता है, अपनी चॉइस का, जो से भी उसको सूटेबल लगे तो वहाँ पर वो appoint करा सकता है, जो सबसेक्शन 8 के प्रोवाइजो में बताया गया सिंपली। और जो सबसेक्शन 9 है, सबसेक्शन 9 यहाँ पर क्या बता रहा है, सबसेक्शन 9 सिंपली यहाँ पर यही बता रहा है जो मैंने सबसेक्शन 7 सबसेक्शन 8 यहाँ पर बताया है, उस जिसमें टाइम जिस जिस जिसमें बताया गया है कि कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए उस एडवोकेट का, जो कि वहाँ पर एक Public Prosecutor और Additional Public Prosecutor appoint किया जा सके। लेकिन वहाँ पर जो उसका एक्सपीरियंस देखा जाएगा वो सबसेक्शन 9 में ये बताया गया है कि जो ये Sanhita है, इस Sanhita के अकॉर्डिंग माना जाएगा, इस Sanhita के अकॉर्डिंग उसको वहाँ पर as an Public Prosecutor appoint किया जाएगा, चाहे इस Sanhita से पहले की बात की गई हो, चाहे इस Sanhita के आने के बाद की बात की गई हो, तभी उसको यहाँ पर appoint, मतलब कि वो अगर उसके पास एक्सपीरियंस था पहले से, इस Sanhita से पहले से भी, तब भी उसको एक एक्सपीरियंस्ड एडवोकेट माना जाएगा। लेकिन हमारे जो Sanhita आई है 2023 में आई है, तो इससे पहले तो काफ़ी लोगों ने अपना एक्सपीरियंस वहाँ पर वो कर लिया होगा अचीव, जैसे 10 साल हो गए, 7 साल हो गए, 5 साल हो गए, तो उसको माना जाएगा पिछले भी, उसका जो पिछला जो पास्ट में चला गया है Sanhita आने से पहले, तो उसको माना जाएगा कि हाँ वो एक्सपीरियंस्ड एडवोकेट है, वो appoint करने लायक है वहाँ पर Public Prosecutor, या फिर Additional Public Prosecutor बोलते हैं, या फिर, या फिर हम स्पेशल Public Prosecutor बोल सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो वो appoint कर सकते हैं, चाहे ये हमारी Sanhita बाद में भी आई हो, ठीक है, एनफोर्स में जब आई होगी। लेकिन ये एनफोर्स अभी हुआ नहीं है, जो, जो मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ ये अभी एनफोर्स नहीं हुआ फिर, लेकिन मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita के बारे में, और मैं आपको अच्छे से इसको समझाने की कोशिश भी कर रहा हूँ। देखिए, मैंने जो आपको सब, जो Section - 18 आपको बताया है, ये यहाँ पर Central Government और State Government के द्वारा appoint किए गए एडवोकेट हैं, लेकिन अलग से भी एग्जाम होते हैं जो, जो कि Public Prosecutor और Additional Public Prosecutor वहाँ पर बनाए जाते हैं, उसका अलग से एग्जाम होता है। जैसे कि अलग अलग राज्यों में उसको बोल दिया जाता है पीपी, एडीपीओ या फिर एडीए, इस तरह से यहाँ पर उनके एक एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं ताकि वहाँ पर Public Prosecutor को बनाया जा सके। लेकिन यहाँ पर सिंपली Section - 18 में अपॉइंटमेंट की बात की गई है कि जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट किस तरह से अपनी तरफ से भी appoint कर सकती है, या फिर जो district मजिस्ट्रेट है वो वहाँ पर consultation करेगा सेशन जज से, तब जाकर वो appoint करते हैं। तो मैंने सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करी है जो Section - 18 है इनके प्रोविजन से रिलेटेड ही, मैंने इनके प्रोविजन से रिलेटेड आपको समझाने की कोशिश करी है कि डायरेक्ट लैंग्वेज जरूर पढ़ लेना Section - 18 में, जो Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita का Section - 18 है इसको पूरा पढ़ लेना एक बार, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा।
मैंने तो बस आपको क्लियर करवाया है, ये जो, जो Section - 18 है इसको मैंने आपको क्लियर करवाया ताकि आपको क्लियर हो बेयर एक्ट लैंग्वेज भी। तो अगर आपको क्लियर हो गया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्द से जल्द ज्वाइन भी कर लीजिए। तो मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.